नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel HVS studies पे। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे General Knowledge या फिर जनरल स्टडीज के ऊपर। तो आप सबको पता ही है, हमने 3000 क्वेश्चंस की एक सीरीज स्टार्ट करी थी जिसका 27 पार्ट आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये जो वीडियो रहेगी एक स्पेशल वीडियो रहेगी। इस वीडियो में हम top 100 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे General Knowledge या फिर जनरल स्टडीज के ऊपर, जो कि सभी रिपीटेड क्वेश्चंस हैं, काफी बार पहले एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। तो आप हमारी वीडियो को एंड तक देखें, ये वीडियो काफी हेल्पफुल रहेगी आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हमारी वीडियो, देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, when was the Montreal protocol assigned to reduce production of chlorofluorocarbons. तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है वो कौन से साल में असाइन किया गया था जिससे कि जो प्रोडक्शन है वो कम करी जा सके क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स की। तो हमारा आंसर हो जाएगा 1987। तो 1987 में असाइन करा गया था मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल को, जिससे कि जो प्रोडक्शन है वो कम करी जा सके क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स की। What is the common name of calcium hypochlorite. तो कैल्शियम हाइपोक्लोराइड जो होता है उसका कॉमन नेम क्या होता है? तो कैल्शियम हाइपोक्लोराइड किस नाम से जाना जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ब्लीचिंग पाउडर। तो ब्लीचिंग पाउडर जो होता है ये कॉमन नेम होता है कैल्शियम हाइपोक्लोराइड का। Which of the following cities is known as city of lakes, Venice of the east, Kashmir of Rajasthan. तो इनमें से कौन सी सिटी है जिसको कि city of lakes, Venice of the east और कश्मीर ऑफ राजस्थान के नाम से जाना जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा उदयपुर। तो उदयपुर जो एक सिटी है राजस्थान में, उसको सिटी ऑफ लेक्स के नाम से भी जाना जाता है, वेनिस ऑफ द ईस्ट के नाम से भी जाना जाता है और साथ ही साथ कश्मीर ऑफ द राजस्थान के नाम से भी जाना जाता है। Pimples in the human body are associated with which among the following. तो हमारे चेहरे पे या हमारी बॉडी पे जो पिंपल्स हो जाते हैं वो किससे रिलेटेड होते हैं, कौन सा ग्लैंड होता है वो जिससे रिलेटेड होते हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा सेबेशियस ग्लैंड। सेबेशियस ग्लैंड जो होता है इससे रिलेटेड होते हैं पिंपल्स जो कि हमारे बॉडी पे होते हैं। जो जो सेबेशियस ग्लैंड होता है यही मेनली रेस्पॉन्सिबल होता है पिंपल्स के लिए ह्यूमन बॉडी में। K thirty nine test is done to detect which of the following disease. Most important question रहेगा, ये क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो के थर्टी नाइन जो टेस्ट होता है वो इनमें से कौन सी डिसीज होती है जिसका पता लगाने के लिए होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा काला अजर। तो काला अजर जो बीमारी होती है उसका पता लगाने के लिए के थर्टी नाइन जो टेस्ट होता है ये किया जाता है।
Where do most of the digestive process takes place? तो हमारी बॉडी में जो डाइजेशन का प्रोसेस होता है वो सबसे ज्यादा कौन से पार्ट में होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा स्मॉल इंटेस्टाइन। तो स्मॉल इंटेस्टाइन जो होता है इसमें मेनली परफॉर्म किया जाता है डाइजेशन का प्रोसेस। जो डाइजेशन का प्रोसेस होता है वो हमारे माउथ से स्टार्ट होता है और खत्म होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में। तो ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जाता है कि जो हमारा डाइजेशन होता है वो कौन से पार्ट में खत्म होता है, तो हमारा आंसर हो जाएगा small intestine. Ahom tribe lives in which of the following states of India? तो अहोम ट्राइब्स जो हैं ये कौन सी स्टेट से रिलेटेड हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा असम। तो असम स्टेट जो है इंडिया की, वहां पर रहते हैं लोग अहम ट्राइब्स के, या फिर अहम ट्राइब जो है ये जो है कहां से रिलेटेड है, तो ये रहेगी आसाम स्टेट से related. What is the unit of impedance? तो इंपिडेंस जो होता है उसकी एसआई यूनिट क्या होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ओम। तो ओम जो होती है ये एसआई यूनिट होती है इंपिडेंस की। जो एसआई यूनिट्स होती है इनके ऊपर अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये क्वेश्चन भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। World Economic Forum was founded in which year? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो है, जिसको कि डब्ल्यू ई एफ के नाम से भी जाना जाता है, वो कौन से साल में फाउंड हुआ था या फिर स्टार्ट हुआ था? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1971। तो 1971 में फाउंड हुआ था World Economic Forum. Photophobia is cause by the deficiency of, तो फोटोफोबिया जो डिसीज होती है वो किस चीज की कमी की वजह से होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा vitamin B twelve. Vitamin B twelve जो होता है इसकी कमी की वजह से परेशानी आती है photophobia. Which of these countries has won the rugby world cup 2019 in Japan? तो 2019 का रग्बी वर्ल्ड कप जो हुआ है वो कौन सी कंट्री के द्वारा जीता गया है, और ये जो वर्ल्ड कप हुआ था ये कौन सी कंट्री ने होस्ट करा था? तो हमारा आंसर हो जाएगा जापान। तो ये किसके द्वारा जीता गया है? तो हमारा आंसर रहेगा South Africa. Most important question रहेगा। अभी हमने पीछे ही डिस्कस करा था कि रग्बी वर्ल्ड कप 2020 जो है वो किसके द्वारा जीता गया है। तो अगर आपको याद है कि रग्बी वर्ल्ड कप 2020 किसके द्वारा जीता गया है तो आप हमें कमेंट करके बताएं। तो रग्बी वर्ल्ड कप जो हुआ है 2019 का वो जीता गया है साउथ अफ्रीका के द्वारा और ये होस्ट करा था जापान कंट्री ने। When is the national unity day, जिसको कि हिंदी में राष्ट्रीय एकता दिवस के नाम से जाना जाता है, इज ऑब्जर्व्ड? तो नेशनल यूनिटी डे या फिर राष्ट्रीय एकता दिवस ये हर साल कौन सी डेट को ऑब्जर्व किए जाते हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा 31 अक्टूबर। तो हर साल 31 अक्टूबर को ऑब्जर्व किया जाता है या फिर सेलिब्रेट किया जाता है नेशनल यूनिटी डे, जिसको कि राष्ट्रीय एकता दिवस कहते हैं।
Where was the second assembly of International Solar Alliance held? तो दूसरी असेंबली जो हुई है इंटरनेशनल सोलर अलायंस की, वो कहां पे हुई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा न्यू दिल्ली। तो न्यू दिल्ली जो कि कैपिटल है इंडिया की, वहां पे दूसरी असेंबली हुई है इंटरनेशनल सोलर अलायंस की। तो इंटरनेशनल सोलर अलायंस जो है ये भी एक इंपॉर्टेंट रहता है एग्जाम के लिए, इसके ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। Where is the headquarter of UNCTAD located? तो UNCTAD जो है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे लोकेटेड है? UNCTAD की फुल फॉर्म होती है United Nations Conference on Trade and Development. तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा जिनेवा, स्विट्जरलैंड। तो जिनेवा जो सिटी है स्विट्जरलैंड में, वहां पे लोकेटेड है United Nations Conference on Trade and Development का headquarter. What is the chemical name of vitamin B three? तो विटामिन बी थ्री जो होता है इसका केमिकल नेम क्या होता है? अभी जो विटामिन्स होते हैं इनके जो केमिकल नेम्स होते हैं अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। हमने विटामिन्स के केमिकल नेम्स के ऊपर एक सेपरेट वीडियो बना दी थी, तो वो आप हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं, वो इंपॉर्टेंट रहेगी आपके एग्जाम के लिए। तो विटामिन बी थ्री जो होता है इसका केमिकल नेम क्या होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा नाइसिन। नाइसिन जो होता है ये केमिकल नेम होता है विटामिन बी थ्री का। Which among the following is the highest source of ascorbic acid? तो इनमें से कौन सा फल है या फ्रूट होता है जो कि एस्कॉर्बिक एसिड होता है उसका सबसे ज्यादा सोर्स होता है? तो हमारा आंसर होता है गुआवा। तो गुआवा जो होता है इसमें सबसे ज्यादा अमाउंट में पाया जाता है एस्कॉर्बिक एसिड। तो एस्कॉर्बिक एसिड जो होता है वो कौन से फल में पाया जाता है, फ्रूट में पाया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा guava. How many seats are allocated to the state of Maharashtra in Lok Sabha? तो लोकसभा में महाराष्ट्र स्टेट जो है उसकी सबसे ज्यादा कितनी सीट्स हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा 48। तो 48 सीट्स हैं महाराष्ट्र की लोकसभा में। एक क्वेश्चन और एग्जाम में पूछा जाता है कि लोकसभा में सबसे ज्यादा सीट्स कौन सी स्टेट की हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश और दूसरे नंबर पे रहेगा महाराष्ट्र। तो ये भी आपको याद रखना इंपॉर्टेंट रहता है। Which of the following is the first newspaper published in India? तो मुझे लगता है इसका आंसर ज्यादातर आपको पता ही होगा। पीछे हम इसे पीछे हम इस क्वेश्चन को अपने चैनल पे काफी बार डिस्कस कर चुके हैं। तो पहला न्यूज़पेपर कौन था जो कि पब्लिश करा गया था इंडिया में? तो हमारा आंसर हो जाएगा बंगाल गजट्स। बंगाल गजट्स जो है ये पहला न्यूज़पेपर था इंडिया का जो कि पब्लिश करा गया था। Which among the following is the capital of Estonia? तो एस्टोनिया जो कंट्री है उसकी कैपिटल क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा टेलिन। टेलिन जो है ये कैपिटल है एस्टोनिया कंट्री की। अब ये जो कैपिटल्स के ऊपर क्वेश्चन पूछे जाते हैं ये अक्सर पूछे जाते हैं, तो जो भी नेबरिंग कंट्रीज हैं इंडिया की, जो भी इंपॉर्टेंट कंट्रीज हैं, उनकी जो भी जो भी प्रेजेंट टाइम में अभी चर्चा में चल रही हैं कंट्रीज, उनकी जो कैपिटल रहेगी वो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगी, अक्सर एग्जाम में पूछी जाती हैं। तो कैपिटल और करेंसी ये दोनों पता होनी चाहिए आपको कंट्रीज की।
Which of the following is the SI unit of luminance? तो ल्यूमिनेंस जो होता है उसकी एसआई यूनिट क्या होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा C D by M square. C D by M square जो होती है ये एसआई यूनिट होती है ल्यूमिनेंस की। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगी, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जाता है। ल्यूमिनेंस की, ल्यूमिनेंस की एसआई यूनिट हो जाएगी C D M square. The famous Narmada Bachao Andolan was led by, तो नर्मदा बचाओ आंदोलन जो है वो किसके द्वारा लीड करा गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा मेधा पाटकर। मेधा पाटकर जो है इनके द्वारा लीड करा गया था, इन्होंने लीड करा था नर्मदा बचाओ आंदोलन को। मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा एग्जाम के लिए। Tipu Sultan was defeated by the British force in the dash Anglo Mysore war. तो कौन सा एंग्लो मैसूर वॉर था जिसमें जो ब्रिटिश फोर्सेस हैं उनके द्वारा टीपू सुल्तान को हराया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा थर्ड। तो थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर जो था इसमें टीपू सुल्तान को हराया गया था ब्रिटिश फोर्सेस के द्वारा। यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया है वो पूछा गया है डिफीट के बारे में। तो डिफीट जो हुए थे वो हुए थे थर्ड में। और अगर यहाँ पूछा जाए कि टीपू सुल्तान जो है उनकी जो मृत्यु हुई थी वो कौन से एंग्लो मैसूर वॉर में हुई थी, तो वो हो जाएगा फोर्थ। तो फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर जो हुआ था इसमें ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो है उन्होंने डिफीट करके मार दिया था टीपू सुल्तान को। Which of the following cell secrete insulin? तो इंसुलिन जो होता है जो कि सिक्रीट होता है पेनक्रियाज में, जो हमारी बॉडी में पेनक्रियाज होती है उसके अंदर सिक्रीट होता है, सिक्रीशन होता है इंसुलिन का। तो वो कौन सी सेल्स होती हैं जिनके द्वारा इंसुलिन सिक्रीट होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बीटा सेल्स। तो बीटा सेल्स जो होती हैं ये सिक्रीट करती हैं इंसुलिन को, मतलब कि जो बीटा सेल्स होंगी वो हमारे पेनक्रियाज के अंदर प्रेजेंट होती हैं, वही रेस्पॉन्सिबल होती हैं इंसुलिन के सिक्रीशन में। Dadabhai Naoroji has described his theory of drain of wealth in the book. तो दादा भाई नौरोजी जो हैं उन्होंने जो ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी है वो कौन सी बुक में बताई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा poverty and un British rule in India. तो poverty and un British rule in India जो बुक है इसमें ड्रेन ऑफ वेल्थ के बारे में बताया गया है दादा भाई नौरोजी के द्वारा। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा एग्जाम के लिए। Which of the following is an ore of cadmium? तो कैडमियम जो होता है उसका कौन सा ओर है इनमें से? तो हमारा आंसर हो जाएगा ग्रीनोकाइट। ग्रीनोकाइट जो होता है ये एक ओर होता है कैडमियम का। In 1853 a railway line was laid connecting Bombay with which city? तो 1859 में जो इंडियन रेलवेज है वो इंट्रोड्यूस हुई थी, स्टार्ट हुई थी, पहली रेलवे जो चली थी वो चली थी 1853 में। तो जो पहली रेलवे लाइन थी वो बॉम्बे को कौन सी सिटी से कनेक्ट करती थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा थाने। तो पहली रेलवे ट्रेन जो चली थी हिंदुस्तान में 1853 में वो चली थी बॉम्बे से लेके थाने के बीच में। तो ये याद रखना है आपको, इंपॉर्टेंट रहता है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है।
When was the first all India postage stamp issued? तो ये क्वेश्चन हम काफी बार डिस्कस कर चुके हैं कि भारत की पहली ऑल इंडिया पोस्टेज स्टैंप कौन से साल में इशू करी गई थी। तो हमारा आंसर हो जाएगा 1854। तो 1854 में पहली बार भारत की इंडियन पोस्टेज स्टैंप जो है ये इशू करी गई थी। Which of the following is used for the preparation of dynamite? तो डायनामाइट जो होता है उसकी प्रिपरेशन के लिए किसका यूज करा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा नाइट्रोग्लिसरॉल। नाइट्रोग्लिसरॉल जो होता है इसकी मदद से प्रिपरेशन करी जाती है डायनामाइट की। अब जो डायनामाइट होता है ये किसके द्वारा इन्वेंट करा गया था या डिस्कवरी करी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा एल्फ्रेड नोबल। तो एल्फ्रेड नोबल जो है उनके द्वारा खोज करी गई थी, डिस्कवरी करी गई थी डायनामाइट की। अब एल्फ्रेड नोबल जो है इनसे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बनता है कि नोबल प्राइज जो है वो किसके नाम पे रखा गया है? तो वो हो जाएगा एल्फ्रेड नोबल के नाम पे। एल्फ्रेड नोबल जो है ये कौन सी कंट्री से रिलेटेड है? तो ये है स्वीडन कंट्री से related. Who took oath as the first lieutenant governor of Ladakh? तो लद्दाख के पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा राधा कृष्ण माथुर। राधा कृष्ण माथुर, राधा कृष्ण माथुर जो हैं ये पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर बने हैं लद्दाख यूनियन टेरिटरी के। तो ये याद रखना है आपको, इंपॉर्टेंट रहेगा। Who is the writer of the book titled An Extraordinary Life, a biography of Manohar Parrikar? Most important question रहेगा। तो मनोहर पारिकर जो है उनकी जो बायोग्राफी है एन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लाइफ, ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बोथ ए एंड बी। तो सदगुरु पाटिल और माया भूषण नगवेंकर, तो इन दोनों के द्वारा लिखी गई है book an extraordinary life, जो कि बायोग्राफी है मनोहर पारिकर की। When is the UN French language day celebrated? तो यूएन फ्रेंच लैंग्वेज डे जो होता है ये कौन सी तारीख को सेलिब्रेट किया जाता है हर साल? तो हमारा आंसर हो जाएगा 20 मार्च। तो हर साल 20 मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है यूएन फ्रेंच लैंग्वेज डे को। Which among the following is the capital of Colombia? तो कोलंबिया जो कंट्री है उसकी कैपिटल क्या रहेगी? तो हमारा आंसर हो जाएगा बोगोटा। बोगोटा जो है ये कैपिटल है कोलंबिया कंट्री की। अब जो भी इंपॉर्टेंट कंट्रीज है उनकी कैपिटल आपको पता होनी चाहिए। हमने यहाँ इस वीडियो में ही दो क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं कैपिटल्स के ऊपर। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Which country has the largest coast line? तो कौन सी कंट्री है जिसकी सबसे लंबी कोस्ट लाइन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कनाडा। तो कनाडा जो है इसकी सबसे लंबी कोस्ट लाइन है। और अगर इंडिया की स्टेट की बात करी जाए कि इंडिया की कौन सी स्टेट है जिसकी सबसे लंबी कोस्ट लाइन है, तो हमारी स्टेट हो जाएगी गुजरात। गुजरात जो है इंडिया की स्टेट है जिसकी सबसे लंबी कोस्ट लाइन है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम जितने भी क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं सभी रिपीटेड क्वेश्चंस हैं जो कि काफी बार एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Which state was ranked first in the country for overall implementation of Poshan Abhiyan as per the report shared by NITI Aayog in March 2020? तो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, तो कौन सी स्टेट है इंडिया की जो कि पहली रैंक हासिल करी है जिसने इंप्लीमेंटेशन में पोषण अभियान के, जो कि रिपोर्ट जारी करी गई है नीति आयोग के द्वारा मार्च 2020 में। तो हमारा आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश स्टेट जो है इन्होंने पहली रैंक हासिल करी है पोषण अभियान में, और ये जो रिपोर्ट है ये जारी करी गई है नीति आयोग के द्वारा। कब जारी करी गई है? तो ये मार्च 2020 में रिपोर्ट जारी करी गई थी, जिसके मुताबिक जो पहली रैंक है पोषण अभियान में वो है आंध्र प्रदेश स्टेट की। River Ganga does not pass through the state. तो गंगा रिवर जो है ये कौन सी स्टेट से पास नहीं होती? तो हमारा आंसर हो जाएगा हरियाणा। तो हरियाणा जो स्टेट है वहां से पास नहीं होती है रिवर गंगा। उत्तर प्रदेश से भी पास होती है, बिहार से भी पास होती है और वेस्ट बंगाल से भी पास होती है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। तो गंगा रिवर जो है ये कौन कौन सी स्टेट से पास होती है, ये सब आपको स्टेट्स पता होनी चाहिए। 9 से 10 स्टेट्स हैं जिनसे पास होती है गंगा रिवर हिंदुस्तान में, तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा, आपको याद रखना है। और बाकी और जितनी भी इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं इंडिया की, वो कौन सी रिवर से ओरिजिनेट होती हैं, कौन सी रिवर से पास होती हैं, ये सब आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। The fourth Buddhist council was held under the chairmanship of. तो चौथी बुद्धिस्ट काउंसिल जो हुई थी उसकी चेयरमैनशिप किसके द्वारा करी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा वासुमित्र। वासुमित्र जो है इनके द्वारा चेयरमैनशिप करी गई थी, इन्होंने लीड करा था फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल को। जितनी भी बुद्धिस्ट काउंसिल हैं, जैन काउंसिल्स हैं, ये सब आपको पता होनी चाहिए कि ये किसके द्वारा लीड करी गई थी, कहाँ पे हुई थी, कौन से साल में हुई थी। NITI Aayog has been formed to replace which of the following institution. तो नीति आयोग जो है इसने कौन सा इंस्टीट्यूशन है जिसको रिप्लेस करा है, उसकी जगह ले ली है। तो हमारा आंसर हो जाएगा प्लानिंग कमीशन। तो प्लानिंग कमीशन जो है इसका नाम बदलकर रख दिया गया है NITI Aayog. The poem Prem Vatika was written by. तो प्रेम वाटिका जो पोयम है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा रसखन। रसखन जो है इनके द्वारा बुक लिखी गई है जो कि रहेगी Prem Vatika. From which of the following states Kathakali is originated. तो कथकली जो डांस है ये कौन सी स्टेट से ओरिजिनेट हुआ है, कौन सी स्टेट से रिलेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा केरला। तो केरला स्टेट जो है वहां से ओरिजिनेट हुआ है, स्टार्ट हुआ है कथकली डांस, जो कि एक इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म है इंडिया का। Who was the first Indian women to win an Olympic medal. तो ओलंपिक मेडल जो जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा कर्नाम मलेश्वरी। तो कर्नाम मलेश्वरी जो है ये पहली भारतीय महिला हैं जिनके द्वारा ओलंपिक मेडल जीता गया था।
What is the scientific name of domestic pig? तो डोमेस्टिक पिग जो होता है उसका साइंटिफिक नेम क्या होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सूस स्क्रोफा। सूस स्क्रोफा जो होता है ये साइंटिफिक नेम होता है डोमेस्टिक पिग का। What was the language of people in the period of Mauryan empire? तो मौर्यन एम्पायर के टाइम में कौन सी लैंग्वेज यूज करी जाती थी वहां के लोगों को? तो हमारा आंसर हो जाएगा पाली लैंग्वेज। तो पाली लैंग्वेज जो होती है ये यूज करी जाती थी मौर्यन एम्पायर में। Which of the following articles states the equality of opportunity in public matters of public employment? तो कौन से आर्टिकल में बताया गया है इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी के बारे में पब्लिक मैटर्स में, पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में? तो हमारा आंसर हो जाएगा आर्टिकल 16। तो आर्टिकल 16 जो है ये रिलेटेड है इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी से। The Damodar river originates from which of the following state? तो मैंने आपको पीछे ही बताया था कि रिवर जो होती है वो कौन सी स्टेट से ओरिजिनेट होती है या फिर कौन सी जगह से ओरिजिनेट होती है, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो दामोदर रिवर जो है ये कौन सी स्टेट से ओरिजिनेट होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा झारखंड। तो झारखंड जो स्टेट है वहां से ओरिजिनेट होती है Damodar river. Indian journalist dash has received 2019 international press freedom award. तो 2019 इंटरनेशनल प्रेस फ्रीडम अवार्ड से कौन से भारतीय जर्नलिस्ट को सम्मानित किया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा नेहा दीक्षित। तो नेहा दीक्षित जो है ये एक भारतीय जर्नलिस्ट हैं जिनको सम्मानित करा गया है 2019 इंटरनेशनल प्रेस फ्रीडम अवार्ड से। Dash has won the Abu Dhabi Grand Prix held in Abu Dhabi UAE in 2019। तो 2019 में जो अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स हुआ है अबू धाबी में, वो किसके द्वारा जीता गया है? तो जो ग्रैंड प्रिक्स होते हैं ये कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड होते हैं? तो ये जो होते हैं ये रेसिंग इवेंट्स होते हैं। तो ये जो है किसके द्वारा जीता गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा लुइस हैमिल्टन। तो लुइस हैमिल्टन जो है इनके द्वारा जीता गया है अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स, जो कि हुआ है अबू धाबी यूएई में 2019 में। तो लुइस हैमिल्टन जो है ये एक रेसर हैं और ये काफ़ी सारे अवार्डों से सम्मानित किए गए हैं। तो ये इंपॉर्टेंट रहेंगे एग्जाम के लिए। The ministry of utmost happiness is a book written by. तो the ministry of utmost happiness जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा अरुंधति रॉय। अरुंधति रॉय जो है इनकी काफ़ी फेमस बुक्स हैं जो कि इंपॉर्टेंट रहती हैं एग्जाम के लिए। तो उनमें से एक बुक रहेगी the ministry of utmost happiness. The Murti Devi award is given for excellency in the field of. तो मूर्ति देवी अवार्ड जो दिया जाता है वो कौन सी फील्ड के लिए दिया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा लिटरेचर। तो लिटरेचर जो फील्ड है उससे रिलेटेड होता है Murti Devi award.
Who among the following was the founder of World Wide Web? तो वर्ल्ड वाइड वेब जो होता है उसके फाउंडर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा Tim Berners Lee. Tim Berners Lee जो है इनके द्वारा फाउंड करा गया है वर्ल्ड वाइड वेब, जिसको कि डब्ल्यू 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 के नाम से भी जाना जाता है। Who installed the bell of justice? Most important रहेगा। तो बेल ऑफ जस्टिस जो है ये किसके द्वारा इंस्टॉल करी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा जहांगीर। तो जहांगीर जो है इनके द्वारा इंस्टॉल करी गई थी बेल ऑफ जस्टिस। तो दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। ये हम सत्ताईसवां ट्वेंटी सेवेंथ पार्ट डिस्कस कर रहे हैं 3000 क्वेश्चन सीरीज का। अगर आपने पहले के जो पार्ट्स हैं वो मिस कर दिए हैं तो उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पे जाके हमारे पुराने पार्ट्स भी देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Which amendment added the ninth schedule to the Indian constitution? तो नाइन्थ शेड्यूल जो ऐड करा गया था इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में वो कौन से अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू करा गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट। तो फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट जो है उसके द्वारा ऐड करा गया था नाइन्थ शेड्यूल को इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा एग्जाम के लिए। The state of Jharkhand was formed by the division of Bihar in the year. तो झारखंड स्टेट जो है जो कि बिहार से अलग होके बनी थी, ये कौन से साल में बनी थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा 2000। तो 2000 में झारखंड जो है ये एक अलग स्टेट बन गई थी, उससे पहले बिहार में ही मिली हुई थी Jharkhand state. Which of the following is the deepest lake in the world? तो दुनिया का सबसे गहरा लेक जो है वो कौन सा है? तो हमारा आंसर हो जाएगा लेक बेकल। बेकल लेक जो है ये दुनिया का सबसे डीपेस्ट लेक है और ये कौन सी कंट्री में है? तो हमारा आंसर हो जाएगा रशिया। तो बेकल लेक जो है ये लोकेटेड है रशिया कंट्री में। Ebola is a dash disease. तो इबोला जो होता है ये कौन सा डिसीज होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा वायरल डिसीज। इबोला जो होता है ये एक वायरल डिसीज होती है। Who has been crowned Miss Universe 2019? तो मिस यूनिवर्स 2019 से किसको सम्मानित किया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा जोजिबिनी तुंजी। जोजिबिनी तुंजी जो है इनको सम्मानित करा गया है मिस यूनिवर्स 2020 अवार्ड से। Bihu dance belongs to which of the following state of India? तो बिहू डांस जो होता है ये इंडिया की कौन सी स्टेट से रिलेटेड होता है? तो ये क्वेश्चन हम काफी बार डिस्कस कर चुके हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है। तो बिहू डांस जो होता है कौन सी स्टेट से रिलेटेड होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा असम। तो असम स्टेट जो है उससे रिलेटेड होता है Bihu dance. Mathura was the capital of which of these mahajanapadas? तो मथुरा जो थी वो इनमें से कौन सा महाजनपद है जिसमें की जिसकी कैपिटल थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा सुरसेना। सुरसेना जो है जो कि एक महाजनपद है उसकी कैपिटल थी Mathura city.
In which schedule of the Indian constitution all the official recognised language in India mention. तो इंडिया की टोटल 22 लैंग्वेजेस हैं जो कि ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं, तो ये कौन सा इंडियन शेड्यूल है जिसमें बताया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एट्थ शेड्यूल। तो एट्थ शेड्यूल जो है इसमें बताया गया है कि जो हमारी रिकॉग्नाइज्ड ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं वो हैं 22, और कौन-कौन सी लैंग्वेजेस हैं तो वो बताई गई हैं एट्थ शेड्यूल में। Chicken pox is caused by, तो चिकन पॉक्स की जो बीमारी होती है ये किसकी वजह से होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा वायरस। तो वायरस की वजह से होती है चिकन पॉक्स की बीमारी। Tears in the eyes are produced by which of the following gland. तो हमारे जो आंसू निकलते हैं हमारी आंख से वो कौन से ग्लैंड की वजह से निकलते हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा लैक्रिमल ग्लैंड। तो लैक्रिमल ग्लैंड जो होता है उसकी वजह से जो हमारे आंसू होते हैं वो निकलते हैं हमारी आंख से। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। Which is the most abundant metal in the earth crust. तो अर्थ का जो क्रस्ट है उसमें सबसे ज्यादा अमाउंट में पाने, पाया जाने वाला कौन सा मेटल है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एल्यूमिनियम। तो एल्यूमिनियम जो मेटल होता है ये सबसे अबंडेंट होता है, मतलब सबसे ज्यादा पाया जाता है अर्थ के क्रस्ट पे। तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। Where was the fourth India water impact summit 2019 held. तो चौथी इंडिया वाटर इंपैक्ट समिट जो हुई है 2019 में वो कहाँ पे हुई है, कौन सी सिटी में हुई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा न्यू दिल्ली। तो न्यू दिल्ली जो है, जो कि इंडिया की कैपिटल है, वहां पे चौथी समिट हुई है इंडिया वाटर इंपैक्ट 2019 की। Who is the author of the book named Oliver Twist. तो ओलिवर ट्विस्ट जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा चार्ल्स डिकेंस। चार्ल्स डिकेंस जो है इनके द्वारा बुक लिखी गई है, काफी फेमस बुक है जो कि रहेगी ओलिवर ट्विस्ट। तो ये जो बुक्स होती हैं, ऑथर्स होते हैं, इनके ऊपर अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है आपके एग्जाम्स के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Nobel prize is not given for achievements in which of the following field. तो नोबेल प्राइज जो होता है वो इनमें से कौन सी फील्ड है जिससे रिलेटेड नहीं होता? तो हमारा आंसर हो जाएगा मैथमेटिक्स। तो मैथमेटिक्स जो फील्ड होती है इसके लिए नहीं दिया जाता है नोबेल प्राइज। केमिस्ट्री के लिए दिया जाता है नोबेल प्राइज, फिजिक्स के लिए भी दिया जाता है और पीस के लिए भी दिया जाता है। तो इंपॉर्टेंट रहेगा, नोबेल प्राइज जो होता है वो मैथमेटिक्स के लिए नहीं दिया जाता। अगला क्वेश्चन देखते हैं, in which state are the Dilwara Jain temples situated. तो दिलवारा जैन टेम्पल जो है ये कहाँ पे सिचुएटेड है, कौन सी स्टेट में है? तो हमारा आंसर हो जाएगा राजस्थान। तो राजस्थान जो स्टेट है वहां पे सिचुएटेड है दिलवारा जैन टेम्पल्स। तो ये जो टेम्पल्स रहते हैं इनके ऊपर भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, आपको याद रखना है।
Which of the following articles states that there should be a vice president of India? तो ये कौन से आर्टिकल में बताया गया है कि इंडिया में एक वाइस प्रेसिडेंट भी होने चाहिए? तो हमारा आंसर हो जाएगा आर्टिकल 63। तो आर्टिकल 63 में बताया गया है कि इंडिया के वाइस प्रेसिडेंट भी होने चाहिए। Jamshedpur is situated on the bank of which river? तो जमशेदपुर जो है ये कौन सी रिवर के ऊपर सिचुएटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सुबर्णरेखा। सुबर्णरेखा जो रिवर है उसके अराउंड सिचुएटेड है जमशेदपुर। जमशेदजी टाटा जो है उनके द्वारा नींव रखी गई थी जमशेदपुर की, उनके नाम के ऊपर रखा गया है जमशेदपुर नाम, जमशेदजी टाटा, जो कि टाटा ग्रुप के फाउंडर थे। Kalbelia dance is related to which of the following states? तो कलबेलिया डांस जो है वो इनमें से कौन सी स्टेट से रिलेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा राजस्थान। तो राजस्थान जो स्टेट है वहां का एक फेमस डांस फॉर्म है जो कि रहेगा Kalbelia dance. In which year was the research and analysis wing was establish, जिसको कि रॉ के नाम से जाना जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1968। तो 1968 में फाउंड हुआ था या फिर स्टैब्लिश हुआ था रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, जिसको कि रॉ के नाम से जाना जाता है, जो कि एक इंडियन एजेंसी है। Which of the following articles stated about the vice president to be the ex officio chairman of the council of state? तो ये कौन से आर्टिकल में बताया गया है कि जो वाइस प्रेसिडेंट होंगे वो एक्स ऑफिशियो चेयरमैन भी होंगे काउंसिल ऑफ स्टेट के? तो हमारा आंसर हो जाएगा आर्टिकल 64। तो आर्टिकल 64 में बताया गया है कि जो वाइस प्रेसिडेंट होंगे ये एक्स ऑफिशियो चेयरमैन भी होंगे काउंसिल ऑफ स्टेट के। Judicial review has been borrowed from the constitution of, तो जुडिशियल रिव्यू जो होता है, जो कि जजेस जो फैसला देते थे उसको दोबारा रिव्यू करने का जो प्रावधान है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, वो हमने कौन सी कंट्री से लिया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा अमेरिका, यूएसए। तो यूएसए जो कंट्री है उनसे हमने लिया है, अपने कॉन्स्टिट्यूशन में बोरो करा है judicial review. Which among the following rivers is known as Chandrabhaga? Chandrabhaga के नाम से कौन सी रिवर को जाना जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा चिनाब। तो चिनाब रिवर जो है इसको चंद्रभाग के नाम से भी जाना जाता है। Which among the following is used as the marker during elections? तो इलेक्शंस के टाइम पे अगर आप वोट देने जाते हैं तो आपको मार्कर के थ्रू एक निशान बनाया जाता है, तो वो जो मार्कर होता है वो किस चीज का बना होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सिल्वर नाइट्रेट। तो सिल्वर नाइट्रेट जो होता है उसका बना होता है, मार्कर में जो इंक होती है वो होती है सिल्वर नाइट्रेट की। तो ये आपको याद रखना इंपॉर्टेंट रहता है। Which law is also called as law of inertia? तो इनमें से कौन सा लॉ है जिसको कि लॉ ऑफ इनर्शिया के नाम से भी जाना जाता है? तो इसका आंसर ज्यादातर आपको पता ही होगा, हमारा आंसर हो जाएगा Newton's first law. Newton's first law जो होता है इसको लॉ ऑफ इनर्शिया के नाम से भी जाना जाता है।
Infosys was founded by whom? तो इन्फोसिस जो कंपनी है ये किसके द्वारा फाउंड करी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा एन आर नारायण मूर्ति। तो एन आर नारायण मूर्ति जो हैं इनके द्वारा फाउंड करी गई थी या फिर स्टेब्लिश करी गई थी इन्फोसिस कंपनी, जो कि एक इंडिया की मल्टीनेशनल कंपनी है। तो ये आपको याद रखना है। What is the rank of India in the global gender gap report 2020? तो इंडिया की कितनी रैंक है ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2020 के मुताबिक? तो हमारा आंसर हो जाएगा 112। तो 112 रैंक है इंडिया की ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2020 में। तो ये जो रिपोर्ट्स होती हैं अक्सर एग्जाम में पूछी जाती हैं, इंपॉर्टेंट रहती हैं। तो इनमें भारत की क्या रैंक रही है और पहली नंबर पे कौन सी कंट्री रही है, ये आपको जरूर पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट रहेगा। The third battle of Panipat was fought between. तो तीसरी बैटल, जो तीसरी लड़ाई हुई थी पानीपत में, वो किस किस के बीच में लड़ी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा अहमद शाह अब्दाली और मराठास। तो अहमद शाह अब्दाली जो कि एक अफगानी रूलर हैं, उनके बीच और मराठा के बीच में लड़ी गई थी third battle of Panipat, important रहेगी। In which of the following given years was Smiling Buddha India's first successful nuclear bomb test conducted? तो इंडिया का जो पहला न्यूक्लियर बॉम्ब टेस्ट करा गया था जिसका नाम था स्माइलिंग बुद्धा, ये कौन से साल में करा गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1974। तो 1974 में पहला न्यूक्लियर बॉम्ब टेस्ट करा गया था हिंदुस्तान के द्वारा। अब ये जो होता है ये इंपॉर्टेंट रहता है, जो पोखरण रेंज है वहां पे ये जो न्यूक्लियर बॉम्ब था ये करा गया था। अब ये जो न्यूक्लियर बॉम्ब रहता है इसका नेम भी इंपॉर्टेंट रहेगा, तो इसका जो नाम हो जाएगा वो हो जाएगा स्माइलिंग बुद्धा। कौन से साल में किया गया था? तो 1974 में। कहाँ पे किया गया था? तो पोखरण रेंज जो है वहां पे किया गया था ये test. The Chambal river originates from which state? तो चंबल रिवर जो है ये कौन सी स्टेट से ओरिजिनेट होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश जो स्टेट है वहां से ओरिजिनेट होती है Chambal river. Which of the following gland disappear during old age? तो इनमें से कौन सी ग्लैंड होती है जो कि गायब हो जाती है ओल्ड एज मतलब बुढ़ापे में? तो हमारा आंसर हो जाएगा थाइमस ग्लैंड। तो थाइमस ग्लैंड जो होती है जब हमारा बुढ़ापा आ जाता है तो उसमें ये जो ग्लैंड होती है ये गायब हो जाती है, डिसअपियर हो जाती है। Grapes are the source of which of the following acid? तो ग्रेप्स जो होते हैं उनमें से इनमें से कौन सा एसिड प्रेजेंट होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा टर्टरिक एसिड। तो टर्टरिक एसिड जो होता है ये प्रेजेंट होता है ग्रेप्स में। How many gold medals did India clinch at the thirtieth South Asian Games in Nepal? तो तेरहवां एडिशन जो हुआ है साउथ एशियन गेम्स का काठमांडू नेपाल में, उसमें इंडिया ने कितने गोल्ड मेडल जीते हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा 174। टोटल 174 गोल्ड मेडल जीते गए हैं भारत के द्वारा तेरहवें साउथ एशियन गेम्स जो कि हुए हैं काठमांडू नेपाल में।
Who among the following has launched his autobiography Mind Master? तो माइंड मास्टर जो है ये इनमें से किसकी अपनी लिखी हुई खुद की ऑटोबायोग्राफी है? तो हमारा आंसर हो जाएगा विश्वनाथ आनंद। तो विश्वनाथ आनंद जो है इनकी ऑटोबायोग्राफी है माइंड मास्टर। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट रहता है, अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है। Who wrote the popular book Eternal India? तो एटर्नल इंडिया जो बुक है काफी पॉपुलर बुक है, इंपॉर्टेंट रहेगी। तो ये किसके द्वारा लिखी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा इंदिरा गांधी। तो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर जो थी इंडिया की इंदिरा गांधी, उनके द्वारा बुक लिखी गई थी Eternal India. Who was the Governor General of India during the revolt of 1857? तो 1857 का जो रिवॉल्ट हुआ था इसके ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट रहता है। तो उस टाइम पे गवर्नर जनरल कौन थे इंडिया के? तो हमारा आंसर हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड कैनिंग जो थे ये गवर्नर जनरल थे रिवॉल्ट ऑफ 1857 के टाइम पे। Which of the following is not a tributary of Indus in India? तो इनमें से कौन सी रिवर है जो कि ट्रिब्यूटरी नहीं है इंडस रिवर की? तो हमारा आंसर हो जाएगा नर्मदा। तो नर्मदा रिवर जो है ये ट्रिब्यूटरी नहीं है इंडस की। रावी भी ट्रिब्यूटरी होती है इंडस की, चिनाब भी होती है और झेलम भी होती है। तो ये याद रखना आपको, इंपॉर्टेंट रहेगा। Which cell in our body are popularly called soldiers of human body? Most important question है, इसका आंसर ज्यादातर आपको पता ही होगा कि जो हमारी बॉडी में सोल्जर्स ऑफ ह्यूमन बॉडी कौन सी सेल्स को कहा जाता है जो कि हमें इन्फेक्शन से या फिर बैक्टीरियाज जो होते हैं उनसे प्रोटेक्ट करती है। तो हमारा आंसर हो जाएगा व्हाइट ब्लड सेल्स। तो व्हाइट ब्लड सेल्स जो होते हैं इनको सोल्जर्स ऑफ आवर बॉडी के नाम से भी जाना जाता है। ये जो होते हैं ये हमें इन्फेक्शन से बचाते हैं। When is the Vijay Diwas celebrated? तो विजय दिवस जो होता है ये हर साल कौन सी तारीख को सेलिब्रेट किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा 16 दिसंबर। तो 16 दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है विजय दिवस। 16 दिसंबर को हमने 1972 में पाकिस्तान को हराया था, तो इसलिए इस, इसलिए हर साल 16 दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है विजय दिवस। टीपू सुल्तान, जिनको कि टाइगर ऑफ मैसूर के नाम से भी जाना जाता था, planted the tree of liberty in. तो टीपू सुल्तान जो है उनके द्वारा जो ट्री ऑफ लिबर्टी प्लांट करा गया था उन्होंने कहाँ पे करा था? तो हमारा आंसर हो जाएगा श्रीरंगापट्टनम। श्रीरंगापट्टनम जो जगह है वहां पे प्लांट करा था टीपू सुल्तान ने ट्री ऑफ लिबर्टी। तो ये एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि ट्री ऑफ लिबर्टी जो है ये कौन सी सिटी में लोकेटेड है, तो आपका आंसर हो जाएगा Srirangapatnam. Who among the following Mughal emperor banned dance and music during the his reign? तो कौन से मुगल एम्परर थे जिन्होंने डांस और म्यूजिक को बैन कर दिया था अपने शासन में? तो हमारा आंसर हो जाएगा औरंगजेब। तो औरंगजेब जो थे इन्होंने अपने टाइम में बैन कर दिया था डांस और म्यूजिक को।
Which of the following article states about attorney general of India? तो कौन सा आर्टिकल है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जिसमें अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के बारे में बताया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा आर्टिकल 76। तो आर्टिकल 76 में बताया गया है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के बारे में। Which one of the following insect spreads kala azar? तो काला अजर जो बीमारी होती है वो कौन से इंसेक्ट की वजह से होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सैंड फ्लाई। तो सैंड फ्लाई जो जानवर होता है, इंसेक्ट होता है, इसकी वजह से परेशानी होती है, बीमारी होती है काला अजर की। Which type of mirror is used in headlights? तो हेडलाइट्स जो होती हैं कार्स की या बाइक्स की, जो भी हेडलाइट्स होती हैं उसमें कौन से टाइप का मिरर यूज करा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कॉन्केव मिरर। तो कॉन्केव मिरर जो होता है उसका प्रयोग किया जाता है, उसका यूज करा जाता है हेडलाइट्स में। Who received the 2019 Nobel Peace Prize for his effort to achieve international peace and cooperation? Most important question रहेगा। तो पीस से रिलेटेड जो भी प्राइजेज होते हैं वो इंपॉर्टेंट रहते हैं। तो 2019 में नोबेल पीस प्राइज से किसको सम्मानित किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा अबी अहमद। तो अबी अहमद जो है इनको सम्मानित करा गया था 2019 में नोबेल पीस प्राइज से। Which Indian nationalist movement is also known as August movement? तो इनमें से कौन सा मूवमेंट है जिसको कि अगस्त मूवमेंट के नाम से भी जाना जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा quit India movement. Quit India movement जो है इसको अगस्त मूवमेंट के नाम से भी जाना जाता है, जो कि स्टार्ट करा गया था महात्मा गांधी के द्वारा। और महात्मा गांधी ने एक फेमस स्लोगन दिया था क्विट इंडिया मूवमेंट में, जो कि रहेगा डू और डाई। डू और डाई जो स्लोगन दिया गया था महात्मा गांधी के द्वारा, वो दिया गया था क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान। Where is Kudremukha mountain range situated? तो कुदुरमुखा माउंटेन रेंजेस जो हैं ये कौन सी स्टेट में है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कर्नाटका। तो कर्नाटका जो स्टेट है वहां पे लोकेटेड है Kudremukha mountain ranges. In which among the following states Kamakhya temple is situated? तो कामाख्या टेम्पल जो है ये कौन सी स्टेट में है? तो हमारा आंसर हो जाएगा असम। तो असम स्टेट जो है वहां पे लोकेटेड है कामाख्या टेम्पल। टेम्पल्स जो होते हैं इंपॉर्टेंट रहते हैं, अक्सर एग्जाम में इनके ऊपर भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Deformed bones are associated with which disease? तो डिफॉर्म्ड बोन्स जो होती हैं वो इनमें से कौन सी डिसीज से रिलेटेड होती हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा रिकेट्स। तो रिकेट्स जो बीमारी होती है उसमें जो हमारी बोन्स होती हैं वो डिफॉर्म होने लगती हैं, तो ये रिलेटेड होता है रिकेट्स से। Where is the Lingaraj temple located? तो लिंगराज टेम्पल जो है वो कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा भुवनेश्वर। तो भुवनेश्वर जो कि कैपिटल है उड़ीसा की, वहां पे लोकेटेड है लिंगराज टेम्पल। ये क्वेश्चन हम काफी बार डिस्कस कर चुके हैं, तो इसका आंसर मुझे लगता है ज्यादातर आपको पता ही होगा।
Which of the following was awarded the best feature film at at the sixty six national film award? तो सिक्सटी सिक्स नेशनल फ़िल्म अवार्ड में best feature best featured film जो है वो किसको मिला है? तो हमारा आंसर हो जाएगा हेलारो। हेलारो जो है ये एक फ़िल्म है जिसको कि सिक्सटी सिक्स नेशनल फ़िल्म अवार्ड से सम्मानित किया गया है 2019 में। तो दोस्तों ये भी क्वेश्चन एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को दबाएँ लेटेस्ट अपडेट के लिए। धन्यवाद दोस्तों।